है दोस्तों कैसे हैं आप लोग आज हम राज के मुख मंत्रियों के बारे में जानेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज का कोश्चन तो आज का कोश्चन है आंदर परदेश के मुख मंत्री कौन है तो यह है यस जगमोहन डेड़ी यानि यह ओप्सन यह है यस जगमोहन अगला कोश्चन है बिहार के मंत्री कौन है तो ये है नितीज कुमार कौन है नितीज कुमार यानि A option ये है नितीज कुमार अगला कोश्चन है गोवा के मुख मंत्री कौन है तो ये है परमोद सावंत कौन है परमोद सावंत यानि A option ये है परमोद सावंत अगला कोश्चन है कुजराद के मुख मंत्री कौन है तो ये हैं बिजय रुपानी कौन है बिजय रुपानी यानि A option ये हैं बिजय रुपानी अगला कोश्चन है हर्याना के मुख मंत्री कौन है तो ये हैं मनोहरला खटर कौन है मनोहरला खटर यानि C option ये हैं मनोहरला खटर अगला question है हिमाचल परदेश के मुख मंत्री कौन है तो ये है जैराम ठाकोर यानि D option ये है जैराम ठाकोर अगला question है उत्तर परदेश के मुख मंत्री कौन है तो ये है योगी आधित्यनाथ कौन है योगी आधित्यनाथ यानि A option यह है योगी आधित्यनाथ अगला question है करनाटक के मुख मंत्री कोन है तो यह है VS यदुरप्पा कोन है VS यदुरप्पा यानि B option यह है VS यदुरप्पा अगला question है केरल के मुख मंत्री कोन है तो यह है पिनाराई बिजियन कौन है ? पिनाराई विजियन यानि A option, यह है पिनाराई विजियन अगला question है महाराष्ड के मुख मंत्री कौन है ? तो यह है दिविन्जफ फंडविस कौन है देवेंज फंडविस यानी B option ये है देवेंज फंडविस अगला कोश्चन है मध्य पर्देश के मुख मंत्री कौन है तो ये है कमलनात यानी C option ये है कमलनात अगला कोश्चन है ओडिजा के मुख मंत्री कौन है ये है नवीन पतनायक यानि ए ओप्सन ये है नवीन पतनायक अगला कोश्चन है पंजाब के मुख मंत्री कौन है ये है अमरिंदर सी यानि ए ओप्सन ये है अमरिंदर सी अगला कोश्चन है राजस्थान के मुख मंत्री क तो ये है असोग गहलोत, यानि A option, ये है असोग गहलोत, अगला कोश्चन है तामिल लाडो के मुख मंत्री कौन है, तो ये है के पालनिश्वामी, के ओन है के पालनिश्वामी, यानि A option, ये है के पालनिश्वामी, अगला कोश्चन है पछिम बंगाल के मुख मंत्री कौन है, तो ये है ममता बनरजी, कौन है ममता बनरजी यानि C option, ये है ममता बनरजी, अगला कोश्चन है, असम के मुख मंतरी कौन है, तो ये है सरवानन सोनेवार, कौन है सरवानन सोनेवार, यानि B option, ये है सरवानन सोनेवार, अगला कोश्चन है, प्रुनाचल परदेश के मुख मंत मंत्री कौन है तो यह है पेमा खांडू कौन है पेमा खांडू यानि सीप्सन यह है पेमा खांडू अगला कोश्चन है मनीपूर के मुख मंत्री कौन है तो यह है एन बिरेंसी कौन है एन बिरेंसी यानि ए ओप्सन यह है एन बिरेंसी अगला कोश्चन है भे मिघाले के यानि B option यह है kwan rat schma अगला question है मिजोरब के मुख म Unterstüt कौन है तो यह है जोरब ठांगा कौन है जोरब ठांगा यानि यह option यह है जोरब ठांगा अगला question है नागलेंड के मुख म Philippines कौन है यह नैप्यो रियो कौन है नैपियो रियो यानि ये option ये है नैपियो रियो अगला question है सिक्किम के मुख मंत्री कौन है तो ये है प्रेम सी तमांग कौन है प्रेम सी तमांग यानि C option ये है प्रेम सी तमांग अगला question है त्रिपुरा के मुख मंत्री कौन है तो ये है विलब कुमार देव यानि B option, अगला question है, 36 गट के मुख मंत्री कौन है, तो ये है भुपेश बगेल, कौन है भुपेश बगेल, यानि A option, ये है भुपेश बगेल, अगला question है, जारकन के मुख मंत्री कौन है, ये है रगुवर दास, कौन है रगुवर दास, यानि A option, ये है रगुवर दास, अगला question है उत्राखंड के मुख मंत्री कौन है? तो ये हैं TRIVENC Rawat, यानि A A Option, ये है TRIVENC Rawat, अगला question है, तिलांगाना के मुख मंत्री कौन है? अब कुछ केसासित पर देसे जहाँ भी मुख मंतरी है जैसे अगला कोश्चन है दिल्ली के मुक मंतरी कौँ है तो ये है अर्विंद्र केजरिवाल यानि B option ये है अर्विंद्र केजरिवाल अगला question है पांदु चेरी के मुख मंत्री कौन है तो ये है वी नरायन सामी कौन है वी नरायन सामी यानि D option ये है वी नरायन सामी ये था आज का question फिर मिलेंगे अगले वीडियो पर नए topic के साथ अगर ये आपको वीडियो पसंद आया तो इसको like कर दिजी अगर आप इस channel प